व्हाट्सअप गाइस, आज ना हम तिल से एक नई मिठाई बनाने वाले हैं, वो है तिल की बर्फी। तो क्या आपको पता है तिल को ठंडियों के सीज़न में खाने से बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं, क्योंकि ना इसमें good source of healthy fats, protein, vitamins और minerals होते हैं। तो आज ना मैं आपको एक ऐसी तिल की मिठाई बताने वाली हूँ जो बिना कोई खोया, मावा, दूध या बिना घी के या बिना कंडेंस मिल्क के बन जाती है। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होंगी तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो हमने तिल्ली की बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पे लिया है 500 ग्राम सफ़ेद तिल्ली, जो मार्केट में ना आपको बहुत इजीली मिल जाएगी, जिसे हमने ना अच्छे से क्लीन कर लिया है। ये 500 ग्राम मतलब आधा किलो तिल्ली है। हमें ना इस तिल्ली को सेक के लेना है, इसलिए हमने ना एक बड़ी कढ़ाई ले ली और गैस पे कढ़ाई को रख के इस सारे तिल्ली को इसमें ऐड कर लिया। हमें ना इसे थोड़ा 5 से 10 मिनट के लिए सेकना है हाई फ्लेम पे। तो इसे सराटा की हेल्प से बीच बीच में चलाते हुए सेकेंगे। हमें ना इस तिल को तब तक सेकना है जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और ना इसमें से थोड़ी सी फ्रेगनेंस भी आने लग जाती है और ना तिल्ली में से एक चटक चटक से आवाज़ भी आने लग जाती है, मतलब तिल्ली सिक गई है। या फिर एक और तरीका है, मतलब तिल्ली को थोड़ा सा हाथ में लेके देखिए तो वो चूरा होने लग जाए तो मतलब आपकी तिल्ली अच्छे से सिक गई है। तो हम बीच बीच में ऐसे सराटा चलाते हुए तिल्ली को 7 से 8 मिनट के लिए सेक लेंगे। मुझे तो 7 से 8 मिनट ही लगा था, ठीक है। और ध्यान रहना, हमें ना तिल को है ना ढक के नहीं रखना है ऐसे कोई थाली से, बस है ना इसे बीच बीच में चलाना है और हाई फ्लेम पे ही हम सेक सकते हैं ईजिली। अब चलो चेक करते हैं कि हमारी तिल्ली अच्छे से सिक गई कि नहीं, क्योंकि आवाज़ तो आने लग गई थी चटक चटक। हमने ना थोड़ा सा हाथ में ना लेके देखा तो ये ना टूटने भी लगी है, मतलब तिल्ली प्रॉपर सिक चुकी है। तब ना हम इसे एक परात में निकाल लेंगे। ध्यान रहे कि तिल्ली को काली होने तक नहीं सेकना है, बस इसका कलर चेंज हो जाए इतना ही इसे सेकना है। अगर इसे ज़्यादा सेक लोगे ना तो ये कड़वी हो जाएगी। तो चलिए अब हम इसे परात में ठंडी होने देते हैं और जैसे ही ये ना ठंडी हो जाए हमें ना इसे मिक्सर के पॉट में से पीस लेना है। तो देखिए ये थोड़ी ठंडी हो चुकी है और ना हमें मिक्सर के पॉट में लेके ना इसे थोड़ा थोड़ा करके पीसना है। और हमें ध्यान रखना होगा कि इसे मिक्सर में से एक बार घुमाते हुए ही 2 सेकंड के लिए पीसना है। अगर इसे ज़्यादा पीस लोगे ना तो इसका तेल छूट जाएगा और है ना ये एकदम चिपकी चिपकी हो जाएगी। तो बस एक बार घुमाने तक ही हमें सारा पीस लेना है। तो देख ही सकते हो आप, एक बार घुमाने से कितनी परफेक्ट तिल्ली पीस के निकल के आई है। तो हम ना बाकी बची वाली तिल्ली को भी इसी तरीके से पीस लेंगे और है ना पीस के ये थाली में निकाल लेंगे। तो देखिए सारे तिल्ली को हमने यहाँ पे अच्छे से पीस लिया है। अब ना हम इसके हिसाब से शक्कर ऐड करेंगे। तो जो भी हमने पीसी वाली तिल्ली है ना उसको ना इसे आधा आधा करके डिवाइड कर लो, तो ना आपको बराबर अंदाज़ा आ जाएगा कि हमें यहाँ पे कितनी शक्कर ऐड करनी है। तो हमने आधा जितना हुआ था उतनी शक्कर यहाँ पे ले ली। सपोज ये 5 कटोरी तिल्ली है पीसी वाली, तो हमने ना यहाँ पे 2.5 कटोरी शक्कर ली है। तो हम इसी हिसाब से तिल्ली में शक्कर ऐड करेंगे। अब ना हमें इस शक्कर से चाशनी बना के लेनी है। तो हमने ना यहाँ पे सेम कढ़ाई ले ली और उसमें शक्कर ऐड कर ली। फिर उसमें ना हम 1.5 कटोरी के आसपास पानी डालेंगे।
तो हमें ना यहाँ पे ज़्यादा पानी नहीं डालना है, जितना ज़्यादा पानी आप यहाँ पे डालोगे ना उतना ज़्यादा टाइम लगेगा चाशनी बनने में। तो 1.5 से 2 कटोरी पानी बहुत इनफ है। तो चलिए हम ना सराटा की हेल्प से ना इसे चलाते हुए शक्कर और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे क्योंकि ना बीच बीच में हम इसे सराटा से चलाते रहेंगे। तो जब तक ये शक्कर और पानी इसमें मिक्स ना हो जाए हम तब तक चलाते रहेंगे बीच बीच में। तो देख ही सकते हो आप, शक्कर और चाशनी धीरे धीरे एक में मिलना स्टार्ट हो गई है। और ना हम इसे बीच बीच में ही चला रहे हैं ताकि नीचे से लगे ना। तो हम ना सराटा के हेल्प से ऐसे चाशनी को ऊपर उठाते हुए देख सकते हैं कि अभी कितनी पतली और कितनी गाढ़ी है। आप देख सकते हो कि चाशनी थोड़ी पतली है, धीरे धीरे होते हुए ये गाढ़ी होना स्टार्ट हो रही है। तो जैसे थोड़ा गाढ़ी हो गई ना तब हम इसकी एक टेक्निक है उससे चेक करेंगे कि चाशनी बनी है कि नहीं। तो अभी देखिए आप, थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है और अभी थोड़ा सा गाढ़ा होना बाकी है, शक्कर अच्छे से मेल्ट होना बाकी है। तो थोड़ा सा और 5-10 मिनट के लिए इसे मेल्ट कर लेते हैं। 5 मिनट ही लगेंगे हार्डली अभी तो। तो देखिए आप, चाशनी अच्छी गाढ़ी हो गई है। तो चलिए है ना इसे चेक करते हैं। तो हमें ना इसे थोड़ा सा उंगली में लेना है और ऐसे ना उंगलियों के बीच में इसे रखते हुए ऐसे तार आ रहा है कि नहीं वो देखना है। तो देखिए आप कंटिन्यू ना एक लाइन जैसे आ रही है, तार जैसा बन रहा है इस चाशनी से, मतलब ये चाशनी परफेक्ट बन के रेडी हो गई है। आप देख ही सकते हो कंटिन्यू एक तार जैसा धागे जैसा बन के निकल रहा है। और चाहे तो आप इसे ना कटोरी में भी चेक कर सकते हो। तो कटोरी में हल्का सा घी लगा दो कटोरी या प्लेट में, और ना फिर उसमें ना चाशनी ऐड कर दो। और चाशनी ना ईजिली उठ जा रही होगी ना अगर उसमें से, तो मतलब ये चाशनी बन के रेडी है। तो आप देख ही सकते हैं कितने इजीली चाशनी उठ के आ गई है, मतलब चाशनी परफेक्ट बन के रेडी हो गई। हमें इसी कंसिस्टेंसी की यहाँ पे चाशनी लगेगी। तो हम इस चाशनी को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ना हमने जो पिसा हुआ तिल था ना उसको ना इस चाशनी में ऐड कर लेना है। तो धीरे धीरे करते हुए सारी पिसी तिल्ली को इस चाशनी में हमने ऐड कर लिया। और ऐड करने के बाद सराटा की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए किस प्रकार से हम गोल गोल घुमाते हुए इस तिल्ली को इस चाशनी में ऐड कर ले रहे हैं। अच्छे से इसे ऐड कर लेंगे। तो सारी तिल्ली और चाशनी एक में ऐड हो गई है, यानी मिल गई है। फिर ना हम परात में, जिसमें हमें ये तिल्ली की बर्फ़ी जमाना है, जो भी थाली है परात है, उसमें ना अच्छे से घी लगा देंगे। तो हमने यहाँ पे ना बहुत थोड़ा सा यानी 1/4 टीस्पून ही घी लिया है। हम ना जब भी ये मिठाई जमाएंगे ना तो ये मिठाई अच्छे से निकल के आए कट करने के बाद, तो इसलिए हम बेस में यहाँ पे घी लगाते हैं। फिर ना हम इसमें जो भी हमने मिश्रण बनाया है यानी तिल्ली और चाशनी से, उसे ना ये थाली में यानी परात में अच्छे से ऐड कर लेंगे। और है ना पहले तो सराटा से हेल्प से दबाते हुए इसे प्रेस करेंगे। अगर आपको सराटा से नहीं दबाते आए तो फिर आप हथेलियों से भी इसे ऐसे प्रेस करते हुए शेप बना सकते हो। आपको जितनी मोटी है ना ये मिठाई लगती है, यानी जितनी मोटी और जो शेप की आपको ये मिठाई लगती है आप वैसे इसे जमा सकते हो। तो देखिए मैंने किस प्रकार हथेलियों से हेल्प से इसे अच्छे से सेट कर लिया है। और ना हम इसे सेट करने के बाद ठंडा होने देंगे।
ठंडा होने के बाद ही हम इसे कट करेंगे। तो हार्डली 8-10 मिनट में ठंडी हो जाती है। तो 10 मिनट बाद ये ठंडी हो गई है अच्छे से। तो हमें ना एक चाकू के हेल्प से इसे लाइन से कट कर देना। आपको जितनी साइज़ की ये चाहिए उस हिसाब से आप इसे आड़ी और लंबी लाइन करते हुए इसे कट कर सकते हो। तो देखिए मुझे ना ये साइज़ की चाहिए थी, तो मैंने सारी मिठाइयों को यानी बर्फ़ी को अच्छे से कट कर लिया है। और आप देख सकते हो कितनी अच्छी बर्फ़ी निकल के आई है। और ना ये बहुत ही जल्दी विदिन 15 मिनट में बन के रेडी हो जाती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपने ये बर्फ़ी ज़रूर ट्राई करें और ठंडियों के सीज़न में तो आपने इसे ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि ना आपको तो बताया मैंने तिल्ली हेल्थ के लिए कितनी ज़्यादा बेनिफिट होती है। तो देखना आपके घर पे बच्चे हो या बड़े, सबको ना ये बर्फ़ी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो जल्दी से जल्दी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी ना ये मिठाई कैसी बनी है। तो और अपने ना फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे भर भर के शेयर करें। और हाँ, ये तो बिल्कुल ना भूलिए कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो ना आपको ऐसी न्यू न्यू रेसिपी के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए जल्दी मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक खाओ पियो और खुश रहो। Thank you.